नमस्कार भाइयों, आज का वीडियो बजट के ऊपर है और इस वीडियो को आप पूरा देखना क्योंकि ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है और ये वीडियो आपको शानदार नॉलेज देगा। स्टार्ट करते हैं बजट प्रक्रिया से। बजट की तैयारी पाँच महीना पहले से शुरू हो जाती है। इसके बाद बजट बनाने की प्रक्रिया सामान्य रूप से सितंबर से शुरू हो जाती है। किसी विभाग को कितनी रकम मिलेगी, वित्त मंत्रालय इसके लिए ब्लूप्रिंट बनाता है। फिर अक्टूबर नवंबर के दौरान बाकी मंत्रालयों के साथ बैठक होती है। बजट के प्रस्ताव पर प्रधानमंत्री के साथ चर्चा की जाती है। सब कुछ तय होने के बाद डॉक्यूमेंट की छपाई होती है। उसके बाद बजट पेश करने की तारीख पर सरकार स्पीकर की सहमति लेती है। इसके बाद लोकसभा सचिवालय के महासचिव राष्ट्रपति की मंजूरी लेते हैं। एक तारीख को भारत के वित्त मंत्री बजट पेश करते हैं। साथ ही यह वित्तीय वर्ष हर साल एक अप्रैल से शुरू होकर अगले इकतीस मार्च को समाप्त होता है। यह देश की दशा और दिशा तय करने के लिए महत्वपूर्ण होता है। भाइयों, यदि समझ में ना आया हो तो इसको आप दोबारा देख लेना, इससे आपको सही से समझ में आ जाएगा। भाइयों, एक फरवरी को भारत के वित्त मंत्री nirmala sitharaman ने बजट पेश किया। तो आइए समझते हैं उन्होंने क्या कहा। वित्त मंत्री ने कहा, हमारा फोकस ग्रीन ग्रोथ पर है और टैक्स स्लैब में बदलाव किया गया है, इससे मध्यम वर्ग को फायदा होगा। अब सात लाख रुपए तक की सालाना आय पर कोई टैक्स नहीं लगेगा। खिलौने, साइकिल, ऑटोमोबाइल, इलेक्ट्रॉनिक वाहन और मोबाइल फ़ोन सस्ते होंगे, जबकि सिगरेट महँगी होगी। महिलाओं का सशक्तिकरण, टूरिज्म के लिए एक्शन प्लान, कारीगरों के लिए पहल और ग्रीन ग्रोथ शामिल है। अब भाइयों, बजट इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में बात कर लेते हैं। 2023 में इंफ्रास्ट्रक्चर का बजट 10 लाख करोड़ रुपए किया। शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर के विकास पर 10,000 करोड़ रुपए खर्च करेगी। अब रेलवे बजट के बारे में, रेलवे के लिए 2.4 लाख करोड़ का बजट आवंटित किया गया है। बजट में रेलवे की नई योजनाओं के लिए पिचहत्तर हजार करोड़ रुपए का फंड का ऐलान किया है। रक्षा बजट के लिए कुल पाँच लाख तिरानवे हज़ार पाँच सौ सैंतीस करोड़ रुपए आवंटित किया गया है। योजना के बारे में जानते हैं। वित्त मंत्री ने गांव-गांव डिजिटल लाइब्रेरी योजना रखी है, जिसके तहत बच्चों और युवाओं को पढ़ने में सुविधा दिलाने के लिए डिजिटल लाइब्रेरी तैयार की जाएगी। वार्ड और पंचायत स्तर पर यह लाइब्रेरी उपलब्ध होगी। इसमें क्षेत्रीय और अंग्रेजी भाषा में किताबें उपलब्ध रहेंगी। अब भाई जीके से जुड़ी कुछ क्वेश्चन जानते हैं। क्वेश्चन है, बजट शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई? उत्तर है, बजट शब्द की उत्पत्ति फ्रेंच भाषा के लतीन शब्द बुल्गा से हुई। इसका अर्थ है चमड़े का थैला। बुल्गा से फ्रांसीसी शब्द बोउगेट की उत्पत्ति हुई, जिसके बाद अंग्रेजी शब्द बोगेट अस्तित्व में आया। इससे बजट शब्द बना। अगला क्वेश्चन है, देश का पहला बजट कब और किसने पेश किया था? उत्तर होगा अप्रैल 1860 को देश का पहला बजट ब्रिटिश सरकार के वित्त मंत्री जेम्स विल्सन ने पेश किया था। अगला क्वेश्चन है, बजट का समय कब बदला? उत्तर होगा सन 1924 से लेकर 1999 तक बजट फरवरी के अंतिम कार्यकारी दिन शाम पाँच बजे पेश किया जाता था। यह प्रथा सर बेसिल ब्लैकेट ने 1924 में शुरू की थी। सन 2000 में पहली बार यशवंत सिन्हा ने बजट सुबह 11 बजे पेश किया। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत का पहला बजट कब और किसने पेश किया था? उत्तर होगा स्वतंत्रता के बाद देश का पहला बजट पहले वित्त मंत्री आर के षणमुखम चेट्टी ने 26 नवंबर उन्नीस को पेश किया था। अगला क्वेश्चन है, भारत के कौन से प्रधानमंत्री ने बजट पेश किया था? यानी प्रधानमंत्री रहते हुए बजट पेश करना। उत्तर है प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू। ऐसा करने वाले वो देश के पहले प्रधानमंत्री बने। और इंदिरा गांधी ने भी प्रधानमंत्री रहते वक्त बजट पेश किया। ऐसा करने वाली वो देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी। अगला क्वेश्चन है, सबसे अधिक बजट पेश करने वाले कौन से प्रधानमंत्री थे? उत्तर होगा मोरारजी देसाई ने अब तक सबसे ज़्यादा दस बार बजट पेश किया है। जन्मदिन पर भी एकमात्र प्रधानमंत्री हैं। अगला क्वेश्चन है, गणतंत्र भारत का पहला बजट किसने पेश किया? उत्तर है गणतंत्र भारत की स्थापना के बाद पहला बजट 28 फरवरी 1950 को जॉन मथाई ने पेश किया था। भाइयों, अगला टॉपिक है बजट के दिन हलवा खाने की रस्म की जानकारी। बजट छपने के लिए भेजे जाने से पहले वित्त मंत्रालय में हलवा खाने की रस्म निभाई जाती है। इस रस्म के बाद बजट पेश होने तक वित्त मंत्रालय के संबंधित अधिकारी किसी के संपर्क में नहीं रहते हैं। परिवार से दूर उन्हें वित्त मंत्रालय में ही रुकना पड़ता है। भाइयों, ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, लाइक करो। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।